असलाम अलेकुम वीवर्स वालकम बाक टो माई चानल वूमन सोन और आज मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाली हूँ रूप सब फेरनी की रेसिपी तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो यहां पर मैंने ले लिया है तीन लीटर दूद इसमें हमें बिल्कुल भी पानी ए गर्म हो जाए तो मैंने इसमें एड़ किया है राइस यहां पर मैंने 250 ग्राम राइस ले लिया है चावल और इसे मैंने धो के सुखा लिया था जब वो अच्छी तरह से सूख गये थे तो इसे ग्रैंडर में मैंने फाइन पीस लिया है बस ऐसे जैसे रवा होता है ताकि चावल लगे नहीं अब मैंने इसमें एड़ किया है वान टेबल स्पून इलाइची पाउडर इसे भी हमें अच्छी तरह से मिक्स करना है और अब मैंने इसमें डाला है यहां पर आप चमज की साइज देख सकते हैं टू अना हाफ चमज जो है मैंने यहां पर रू अ अफजा एड़ किया है और इससे कलर भी बहुत अच्छा आएगा वैसे आपकी पसंद है आप जितना डार्क या लाइट करना चाहें वह आपकी अपनी मर्जी है और साथ में ही मैंने यहां पर हाफ केन कंटेंस्ट मिल्क दाल दिया है यह भी मीठा होता है इस दिये शकर ज करते जाएगी तो यहां पर फाइनली मैंने एक कब से भी कम शकर जो है इसमें एड़ कर दी है और यह बिल्कुल परफेक्ट मीठा था ना बहुत जादा मीठा हुआ था और नहीं कम फिरनी जैसे मीठी होने चीए बिल्कुल वैसे ही थी और यहां पर आप देख सकते हैं कि हमारी फिरनी जो है अच्छी खासी थिक हो चुकी है और बहुत ही क्विक यह बन जाती है फाइनली मैंने इसमें एड़ किया है टू टेबल स्पून के करीब रोज वाटर और हमारी फिरनी बिल्कुल रेड़ी है इसे सेट करने के लिए तो यहां पर मैंने ले लिया है यहां परिपेर किया है ताकि हम जिसे भी देना चाहें बहुत एज़ी दे सकें तबस हम इसमें फिरनी डाल देंगे यह दिखने में जितनी खुबसूरत लग रही है खाने में भी बहुत ही टेस्टी है आपने मैंगो फिरनी या मलाई फिरनी ज़रूर खाई होगी एक पर और मुझे भी कॉमेंट्स करके बताईए कि आपको मेरी यह रेसिपी कैसे लगी तो वीवर्स आज की मेरी रेसिपी यहीं तक थी आपको जरूर पसंद आई होगी पसंद आई है तो लाइक कीचिए शेयर कीचिए और सबस्राइब करना बिल्कुल भीन भूलें तो फिर मिलू नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ तब तक के लिए अलाहफेज